हेलो एवरीवन, आपका Vinu Education Point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे नए संसद भवन के बारे में और संसद का बात करेंगे, ठीक है। तो क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हाल फिलहाल में हुआ है, नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था, बहुत ही हाल फिलहाल का क्वेश्चन है और आगामी एग्जाम में ये पूछा जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट तय है। तो प्लीज़ पूरा वीडियो को देखिए, पहले इसका व्याख्या देखेंगे, उसके बाद हम लोग इसका एमसीक्यू क्वेश्चन भी देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं संसद भवन, ठीक है। संसद कितने में है? अनुच्छेद उनासी में है। और राज्यसभा कितना में है? संसद के कितने अंग होते हैं? ठीक है, संसद के कितने अंग होते हैं? ये होते हैं तीन। ये हो गया राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। तो राज्यसभा कितने अनुच्छेद में हो गया? अस्सी, और लोकसभा इक्यासी। संसद को ऐसे भी हम लोग याद किए थे अनुच्छेद में सरल, स से संसद, र से राज्यसभा और ल से लोकसभा। चलिए अगला पेज देखते हैं हम लोग। संसद भवन, संसद भवन से रिलेटेड है। संसद शब्द सबसे पहले क्वेश्चन आएगा कि संसद शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो ये किस भाषा से लिया गया है? ये लिया गया है फ्रेंच भाषा से। ये किस भाषा से लिया गया है? फ्रेंच भाषा से लिया गया है। संसद की जननी किसे कहा जाता है? किस देश को कहा जाता है? ये कहा जाता है ब्रिटेन को। संसद के कितने अंग होते हैं? ये होते हैं तीन। कौन कौन? राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। और इसमें बहुत ही थोड़ा घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है कि संसद के कितने अंग होते हैं, तो तीन। संसद के कितने सदन होते हैं, तो ये होते हैं दो, लोकसभा और राज्यसभा। ये यहाँ पे बहुत ही अच्छे से आपको याद रखना है, कंफ्यूज नहीं करना है। संसद भवन का निर्माण एडविन लुटियंस एवं हर्बर्ट बेकर ने किया था, ठीक है। ये दोनों मिल के किया था, पहला जो हुआ था। दूसरा देखेंगे संसद भवन। नए संसद भवन की आधारशिला पीएम नरेंद्र मोदी ने कब रखा था? 10 दिसंबर 2020 को रखा था। इसका उद्घाटन कब किया गया? 28 मई 2023 को किया गया। किसके द्वारा? नरेंद्र मोदी के द्वारा, पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया, जो कि और उसके साथ में कौन था? लोकसभा का अध्यक्ष ओम बिरला, ठीक है। नए संसद भवन के उद्घाटन के समय, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नए संसद भवन के उद्घाटन के समय मोदी ने, प्रधानमंत्री मोदी ने कौन सा सिक्का जारी किया था? ये किया था पचहत्तर रुपया का सिक्का और डाक टिकट जारी किया था इस पे। चलिए आगे आगे देखते हैं हम लोग। संसद भवन, पुरानी संसद का आधारशिला कब रखा गया? 12 फरवरी 2021 को। इसका निर्माण कार्य जो है कितने वर्ष तक चला था? छः वर्ष तक चला था। पुरानी संसद भवन का उद्घाटन बनकर कब तैयार हुआ था? उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। नए संसद भवन का डिजाइन कौन सी कंपनी तैयार किया था? कौन तैयार किया था? तो ये हो जाएगा एच पी सी डिजाइन्स।
ठीक है, जो कि गुजरात में स्थित एक आर्किटेक्चर फर्म है, इसने किया था। इसके प्रमुख वास्तुकार कौन थे? बिमल पटेल। ये सब रट जाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा ही जाएगा। इसका वास्तुकार कौन था? बिमल पटेल। दूसरा पॉइंट देखेंगे हम लोग, संसद भवन का निर्माण कौन सा मैंने कौन किया? ये किया था टाटा प्रोजेक्ट एलटीडी, यानी टाटा प्रोजेक्ट ने इसका निर्माण किया था। अगला पॉइंट देखेंगे हम लोग, संसद की नई इमारत बनने की लगभग कितना रुपया लगा था? मैंने संसद, नई संसद बनने में कितना रुपया खर्च हुआ था? ये हुआ था 971 करोड़, ठीक है। परंतु इसको बनाने में लगभग कितना रुपया खर्च हो गया? आवंटित हुआ था इतना रुपया, लेकिन बनाने में खर्च हो गया इसका 1200 करोड़ रुपया, ठीक है। पुरानी संसद भवन कितना रुपया में बन के तैयार हो गया था? ये हो गया था 83 लाख में। आगे देखते हैं हम लोग, संसद भवन कितना मंजिला है, कितने इमारत है? मतलब 4 मंजिल का है, ठीक है। इसका आकार कैसा है? त्रिभुजाकार है। ये कितने वर्ग मीटर में फैला हुआ है? ये है 64,500 मीटर में, वर्ग मीटर में, ठीक है। इसको याद रखना है। नए संसद भवन के लोकसभा सदन की सीट कितना है? सदन में कितने सदस्य की बैठने की व्यवस्था है? ये है 888 सदस्य की बैठने की व्यवस्था है, ठीक है। राज्यसभा की सदन में कितने हैं? 384 को सदस्य बैठने की व्यवस्था है। पहले संयुक्त अधिवेशन का आयोजन सिर्फ सेंट्रल हॉल में बुलाया जाता था, ठीक है। अब ये लोकसभा में बुलाया जाएगा। देखते हुए इसको, इसे देखते ही लोकसभा चैम्बर की सीटिंग कैपेसिटी बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। ज़रूरत पड़ने पर लोकसभा की सदन कितना बढ़ा के कर दिया जा सकता है? ये क्या सकता है? 1272। अगला देखते हैं हम लोग, ये है लोकसभा का चैम्बर, ठीक है। ये है लोकसभा का चैम्बर, ये है राज्यसभा का चैम्बर। लोकसभा के चैम्बर की पक्षी की मोर की थीम बनाया गया है, ठीक है। चैम्बर को राष्ट्रीय पक्षी का मोर का थीम बनाया गया है, ठीक है, मोर की तरह दिखता है। ये है राज्यसभा का, राज्यसभा का राष्ट्रीय फूल कमल की तरह बनाया गया है, इसका थीम बनाया गया है, ठीक है। नए भवन में एक कॉन्स्टिट्यूशन हॉल है जहां पे भारतीय लोकतंत्र की यात्रा की दस्तावेजीकरण किया जा सकता है, ठीक है। पुराने भवन में 3 समिति कक्ष थे और नए भवन में कितना समिति कक्ष है? 6 गो समिति कक्ष है। चलिए अगला आगे देखते हैं हम लोग। पीएम नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन में सेंगोल, सेंगोल लोकसभा अध्यक्ष की कुर्सी के पास स्थापित किया है। मैंने सेंगोल पूछा जाएगा कि नए संसद भवन में सेंगोल कहाँ स्थापित किया गया था, ये कहाँ होगा? लोकसभा के कुर्सी के पास स्थापित किया गया। सेंगोल की लंबाई कितना है? 5 फीट का है और शीर्ष पर नंदी बैल है। इसके शीर्ष पे कौन सा चीज़ है? नंदी बैल का फिगर है। आगे सेंगोल, सेंगोल हस्तांतरण का प्रतीक क्या है? चोल साम्राज्य में जब, जब कोई राजा अपनी सत्ता दूसरे राजा को हस्तांतरित करता था तो सेंगोल जो है दूसरी राजा को सौंपा जाता था, ठीक है। सेंगोल यहाँ पे हम लोग देख लिए।
आगे देखेंगे हम लोग संगोल अति आगे देखते हैं। इस यह संगोल सबसे पहले तमिलनाडु में एक पुरोहित तमिलनाडु में एक पुरोहित आज़ादी के समय लॉर्ड माउंटबेटन ने दिया था। इसके बाद लॉर्ड माउंटबेटन ने भारत के प्रथम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सौंप दिया था। ठीक है, इसके बाद इसे इलाहाबाद म्यूजियम में रख दिया गया था, जो कि अब कहाँ है, अब नया संसद भवन में है। चलिए अब हम लोग देखेंगे कि इससे संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। एक एग्जाम में, यही एग्जाम में आएगा, इसको बार बार देखिए और एग्जाम से पहले एक बार वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। कहीं भी कोई भी एग्जाम हो तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिए। हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला, भारतीय संसद का गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा उनासी अनुच्छेद। पुराने संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया? ये किया गया था 1927 में। अब अगला कहता है पुराने संसद भवन के वास्तुकार कौन थे? ये तो अभी पढ़े हम लोग, एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर। ये क्या हो जाएगा आंसर? दोनों। नई संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया? नई संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया? 28 मई 2023 को किया गया। ठीक है, पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। आगे देखेंगे हम लोग, नए संसद भवन की आधारशिला कब रखी गई थी? ये रखी गई थी 10 दिसंबर 2020 को। कौन रखा था? पीएम नरेंद्र मोदी। नई संसद भवन के उद्घाटन के समारोह के समय चर्चाओं में संगोल क्या है? संगोल अभी देखें हम लोग पीछे में, ये क्या है? एक प्रतीक है। ये क्या है? सत्ता हस्तांतरण, यानी एक दूसरे एक एक हाथ से दूसरे हाथ जब सत्ता जाता है तो उसका हस्तांतरण का प्रतीक है। हम लोग आगे देखेंगे, नए संसद भवन का आकार कैसा है? ये त्रिभुजाकार है। नए संसद भवन में कितना मंजिल है? कितना मंजिला है, मतलब कितना मंजिल का ये इमारत बना हुआ है? ये है 4। आगे देखेंगे हम लोग, संस, नए संसद भवन के लोकसभा में कितने सदस्य की बैठने की मतलब क्षमता है? ये कितना है? 888। नए संसद में राज्यसभा का कितने बैठने की व्यवस्था है? ये है 384। आगे देखेंगे हम लोग, नए संसद भवन में संयुक्त सत्र का आयोजन कहाँ होता है? ये कहाँ होगा? लोकसभा का हॉल में होगा। ठीक है, और नए संसद भवन में समिति कक्ष कितना था? बन है 6, पुराना में कितना था? 3। आगे देखते हैं हम लोग, नए संसद भवन का डिजाइन किस कंपनी ने तैयार किया था? ये किया था एचपीसी डिजाइन्स, जो गुजरात की एक आर्किटेक्चर कंपनी है। नए संसद भवन का क्षेत्रफल कितना है? यह है 64,500 वर्ग मीटर।
आगे देखेंगे हम लोग, नए संसद भवन के उद्घाटन पर कितने रुपये का सिक्का जारी किया गया था? ये किया गया था पचहत्तर रुपये का सिक्का और डाक टिकट कुछ जारी किया गया था। नए संसद भवन में संयुक्त सत्र के लिए लोकसभा हॉल में सीटों का कहाँ तक विस्तार किया जा सकता है? पहले तो ऐसे बना हुआ आठ सौ अट्ठासी बैठेगा, लेकिन विस्तार कितना तक किया जा सकता है? ये किया जाएगा बारह सौ बहत्तर, बारह सौ बहत्तर सीट तक इसका विस्तार किया जा सकता है। आगे देखेंगे लोग, भारतीय संसद के कितने अंग हैं? ये पूछ रहा है अंग है ना कि सदन। अंग पूछेगा तो तीन हो जाएगा। कौन कौन हो जाएगा? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। जब भी पूछेगा सदन तो सदन कितना हो जाएगा? सदन दो, ओनली लोकसभा और राज्यसभा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब कर दें। Thank you.
Video पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।